भगवान की सेवा कर, शुद्ध कर्म कर, शुद्ध परिश्रम से पवित्र पैसा से परिवार को पाल और प्रभु को भी रिझा। कोई कुछ करता नहीं है उस श्रेष्ठ लाभ के लिए। कारण क्या? जिनके मन में ये भोग विलास घुस गए हैं, उनको वो रुचिकर नहीं लगते। एक भंवरा था, बागों का भंवरा, किसी रानी के बाग का भंवरा था, जहाँ पर नाना प्रकार के सुगंधित फूल खिले रहते हैं, उस बाग में रहता था। एक दिन यात्रा को निकला तो मार्ग में उसे एक दूसरा भंवरा टकरा गया। लेकिन ये भंवरा तो था, भंवरा जैसी रूपरेखा थी सब कुछ, लेकिन ये भंवरा तो पृथ्वी के ऊपर क्या करता है कि वो बिष्टा की गोलियाँ बना बना के और बिलों में ले जाता है। गोबर की, बिष्टा की गोलियाँ बनाता है गोल गोल, और वो उल्टे पांवों से ले जाके बिल में रखता जाता, सारे दिन वही क्रिया करता है। लगता तो भंवरा जैसा ही है, है भी भंवरा ही, लेकिन ये दूसरी कास्ट का भंवरा है। लेकिन बागों के रानी के बाग के भंवरे को ये देख करके बड़ा दुख हुआ कि अरे ये तो बिल्कुल मेरे जैसा ही रूप रे रूप वाला है, मेरी जाति का जैसा लग रहा है, फिर ये कर क्या रहा है, ये बिष्टा की गोलियाँ क्यों बना रहा है सारे दिन, ये गंदी चीज को क्यों मुँह में ले लेके इसी को खाता है, इसी को गोली बनाता है, इसी को बिलों में जमा करता है। उसको बड़ी दया आई, बड़ी दया आई तो नीचे उतरा और उसको राम राम किया कि भैया राम राम। तमोगुणी जीव है, भौरा नीचे जो जो नीचे काम में लगा हुआ था विष्ठा की गोलियाँ बनाने। एनीवे उसने पूछा कि क्या काम है, क्यों राम राम कर रहे हो, कोई जरूर स्वार्थ होगा तुम्हारा। बोला नहीं ये बात नहीं है, तू मेरा जाति बिरादरी का भाई जैसा है, तू भी भौरा ही है, मैं भी भौरा हूँ, चल तुम एक दिन मेरे मेरा अतिथि बन जा, मेरे साथ चल। काफी प्रार्थना की तो ये बिष्टा का भौरा मान गया कि कितनी दूर जाना पड़ेगा। अरे ज्यादा दूर नहीं, थोड़ा उड़ान भरेंगे पहुँच जाएँगे, मेरा अतिथि बने एक दिन। तो मान गया ये बिष्टा का भौरा, और दोनों भौरे उड़ने लगे, रानी के बाग की ओर जाने लगे। तो रास्ते में ये बिष्टा का भौरा बोलता है कि जरा तुम यहीं ठहरो, मैं कोई आइटम भूल गया लाना, मैं लेके आता हूँ।
तो बाग के भौरे ने कहा कि ठीक है, मैं यहाँ बैठता हूँ, तुम जल्दी आना। बोला हाँ मैं अभी आया। तो ये बिष्टा का भौरा वापस आया अपने बिल में और कोई आइटम भूल गया उसको लेके, उड़ वापस चल पहुँच गया। दोनों उड़ के और रानी के बाग में पहुँचे। तो रानी के बाग का जो भौरा था वो इस बिष्टा के भौरे को फूलों पर बिठाता है, कभी गुलाब के फूल पर बिठाता है और पूछता है कि खुशबू आई? तो बिष्टा का भौरा बोलता है कि नहीं, मुझे कोई खुशबू नहीं आती। अच्छा, तो मोगरा, चंपा, जूही, कमल, तरह तरह के फूलों पर बिठाता है और हर फूल पर जाकर पूछता है खुशबू आई? लेकिन ये बिष्टा का भौरा को तो खुशबू नहीं आती, ये बोलता मुझे नहीं आई। तो बागों का भौरा, रानी का बाग का भौरा बहुत चिंता में डूबा कि इसको खुशबू क्यों नहीं आती है। सारा बाग विभिन्न नाना प्रकार की खुशबुओं से महक रहा है और इसको बार बार जगह जगह फूलों पर ले जाता हूं, खुशबू क्यों नहीं आती, कारण क्या? आखिर चिंतन करने के बाद में बागों वाला भौरा बोला कि मेरे भाई जरा तुम्हारा मुंह खोलो तो। तो बिष्टा के भौरे ने मुंह खोला तो तो बिष्टा की गोली बना के मुंह में रख के लाया, उसी के लिए तो वापस गया था रास्ते में से। तो बागों का भौरा बोलता है कि फिर इसको खुशबू कैसे आएगी? जिस व्यक्ति ने मुंह में बिष्टा की गोली रख रखी है उसको खुशबू कैसे आएगी? तो उसने कहा अरे रे रे, आओ मेरे साथ आओ। तो जब पानी का स्थान था, बाग के अंदर पानी का तालाब सरोवर था, उसके किनारे ले गया और कहा कि इसको थूको गोली को, मेरे कहने से थूक दो, या खाने पीने की कोई कमी नहीं है। आप इस चिंता में गोली रख के लाए कि पता नहीं बागों में कुछ खाने को मिलेगा कि नहीं, अरे यहां तो आपको सब कुछ मिलेगा, नाना व्यंजन मिलेंगे, पहले तुम इस बिष्ठा की गोली को तो थूको। तो थूक दिया कैसे भी करके बुरे मन से, और कहा कि मुंह भी धो लो जरा। तो मुंह भी धोया, स्नान कराया तालाब में, फिर उसको फिर तो बिना फूलों पे ले जाए कहने लगा अरे तुम्हारा तो ये बाग बहुत महकता है, अरे रे मेरे सारे नासा फुट भर गए, खुशबू ही खुशबू, जिधर देखो उधर, ये तुम तो बड़े आनंद में रहने वाले। बोला हाँ मेरे भाई, इसीलिए मैं तुमको लाया, तुम आज से वो बिष्टा की गोलियां बनाना बंद कर दो, तुम बिल्कुल मेरी जात के हो, तुम भी भंवरे मैं भी भंवरा, अरे तुम मेरे साथ यहां रहो, मुझे एक मित्र की आवश्यकता भी है।
बातचीत करने के लिए। उस दिन से वो भौरा बाघों के भौरे के साथ रहने लगा और आनंद लेने लगा। इसलिए सत्संग या साधु संग मिलता नहीं, कोई गीता भागवत की कथा सुनने को मिलती नहीं, मिलते हैं सिर्फ टीवी के मनोरंजन कार्यक्रम और तरह तरह के जो प्रचार के लिए दिए जाते हैं इश्तिहार, कॉलगेट कॉलगेट और हमाम साबुन वाट एवर, उनको ही देखने लगे रहते हैं। संसार की सा सब प्रकार की निंदा स्तुति में, मैं मेरे में, इन्हीं में जीवन चला जाता है। तो फिर कैसे मनुष्य अपने आप को पहचाने और कैसे धर्म को पहचाने, कैसे भगवान को पहचाने, कैसे भगवान की सत्ता को पहचाने। भगवान कहते हैं अनंत को मैं सृजन करता हूं, मेरी सृष्टि है ये, फिर भी मैं इससे अलग हूं। देखो मेरी योग शक्ति अर्जुन। भगवान अभी अपनी योग शक्ति को दिखला रहे हैं कि मैं कौन हूं अर्जुन, जरा मुझे पहचान। अर्जुन तो भगवान को पहचानते हैं, तब तो उनके मित्र बने हुए हैं, अंतरंग सखा। लेकिन हम सब अर्जुन आत्मा, अर्जुन रूपी आत्माएँ जो इस मन के चक्कर में पड़ के संसार के भोगों में उतरे हुए हैं, काम क्रोध मद मोह मत्सर इत्यादि शत्रुओं से घिरे हुए हैं, उनके लिए उपदेश करना अत्यंत आवश्यक हो गया है अर्जुन के माध्यम से, उनके कल्याण के लिए। इसलिए भगवान कहते हैं कि अर्जुन तू मेरा योग शक्ति को तो देख, योग ऐश्वरम, योग का ऐश्वर्य तो देख, मैं तमाम सृष्टि का सृष्टि करता हूं, फिर भी मैं इस सृष्टि से अलग हूं। ये सब भूत भृन, सब भूत प्राणियों के अंदर भी मेरा वास है, फिर भी मैं सब भूत प्राणियों से अलग हूं। भूतस्थो, ये तमाम भूत, जल, अग्नि, वायु, आकाश, क्षितिज, चौबीस तत्व जितने भी, सबके अंदर मैं हूं। सब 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 भूतस्थो, भू, ये सब, फिर भी मैं इनसे अलग हूं।
मम भूत भावना, ये सब मुझसे ही पैदा होते हैं, मुझसे प्रकट होते हैं, मैं इनकी सृष्टि करता हूँ, फिर भी मैं इनसे अलग हूँ। ये मेरी योग शक्ति है, मैं इनके अंदर नहीं हूँ। न मैं किसी परम धाम के भीतर घुस के बैठा हूँ, ना मैं कोई ब्रह्म ज्योति के अंदर घुस के बैठा हूँ, ना कोई वैकुंठ धाम के अंदर घुस के बैठा हूँ, ना कोई भौतिक संसार के ब्रह्मांड के अंदर, ना कोई पृथ्वी ग्रह उपग्रह के अंदर घुसकर मैं बैठा हूँ। मैं इनके अंदर नहीं हूँ, जबकि ये सब मेरी रचना है और मेरा वास सर्वत्र है। I am the omnipresent, मैं सब जगह में मेरा वास है, फिर भी मैं इनके अंदर नहीं हूं, फिर भी अलग हूं। तो भगवान Shri कृष्ण परम शक्ति हैं, परम भगवान हैं। उनसे जो सब सृष्टि निकली है, हम सब जीवात्माएं निकली हैं और सर्वत्र उनकी शक्तियां हैं। मैटेरियल नेचर है, भौतिक शक्ति, भौतिक स्वभाव और आध्यात्मिक स्वभाव, मैटेरियल नेचर, उनकी शक्तियां हैं, एनर्जीज हैं, एक्सटर्नल पोटेंसीज, इटरनल पोटेंसीज, ये सर्वत्र व्याप्त है और सब जगह भगवान की प्रेजेंस है उनके माध्यम से। लेकिन वो अपनी परम स्थान पर है, परम भक्त, शुद्ध भक्तों के आगोश आलिंगन में है, उनके साथ रहते हैं। उनकी बहुत सिंपल, सुंदर, दिव्य लीलाएं हैं, जिनको जानने के लिए हृदय का शुद्ध होना बहुत जरूरी है। अपने परम धाम में भी भगवान Shri कृष्ण परम वेश में, गोपाल स्वरूप में रहते हैं, ग्वाले के रूप में, और नित्य ही दिव्य गायों का गोचार, गायों को चराने जाते हैं सुंदर हरियाली में, हरे घास में, और ग्वालों के साथ में अपनी शुद्ध भक्तों के से घिरे हुए रहते हैं। तो परम परमेश्वर का रूप अचिंत्य रूप है, हमारी बुद्धि से परे है, इसलिए हम नहीं पहचान पाते। लेकिन श्रद्धावान लभते ज्ञान, श्रद्धा से हमको ये आत्मज्ञान प्राप्त होता है। आत्मज्ञान से भक्ति करने से भगवान की जानकारी होती है। विशेष रूप से भक्त्या माम अभिजानाति यावन्यश्चास्मि तत्वता ततो माम तत्व तो ज्ञात्वा विशते तदनंतरम। वही मेरे धाम का, धाम में प्रवेश करने का अधिकारी बनता है जो भक्ति करता है। भक्ति से मुझे पहचान सकता है। भक्ति से ही श्रद्धा उदय होती है। भगवान की सेवा करने से श्रद्धा उदय होती है। बिना सेवा श्रद्धा उदय नहीं होती। श्रद्धा के बिना भक्ति तो कैसे होगी? श्रद्धा के बिना भगवान से प्रेम कैसे होगा? न च मत्स्थानी भूतानी पश्य में योगम ऐश्वरम भूत भृन्न च भूतस्थो मम आत्मा भूत भावना। ये तमाम सृष्टि में जितने भी अंश हैं, ये सब मेरे से मेरे अंश हैं। हम सब भगवान के छोटे छोटे अंश हैं। केशाग्रे शतभागस्य शतांश साधसात्मक जीव सूक्ष्म स्वरूप अयम संख्यातीतो ही चित्कणा। असंख्य चिदानंद कण, चित कणा यानी ये स्पिरिचुअल आत्माएँ, सच्चिदानंद आत्माएँ जो असंख्य में फैली हुई है, असंख्य आत्माएँ। भगवान कहते हैं कि ये जो है केश के आगे की नोक के दस हज़ार टुकड़े किए जाएँ, उनमें से एक टुकड़ा इतना सा स्वरूप आत्मा का है। जरा करके देखिए, आपके बाल की आगे की नोक के दस हज़ार टुकड़े कीजिए तो एक टुकड़ा उठाइए, उतना सा आपका स्वरूप है, उतना आत्मा का स्वरूप है, जो इस शरीर में बद्ध है, शरीर में स्थिर है, जिसके कारण से ये शरीर है। ये आत्मा छोटा सा कण अगर निकल जाए शरीर से तो ये शरीर पड़ा रह जाता है, उसको मृत्यु कहते हैं डॉक्टर लोग कि मृत्यु हो गई भैया इसकी, मर गया, ले जाओ, अंत्येष्टि कर दो। वो कण था तब तक इसका हलन चलन थी, नाचता था, गाता था, शादी बारातों में, ब्याहों में नारेबाजी लगाता था, नेता बनता था, सभी कार्य करता था। इस आत्मा के, इस कण के कारण कण निकल गया। यह आत्मा, यह आपका स्वरूप है, जीवनो स्वरूप है नित्य कृष्ण दास। चैतन्य महाप्रभु जी कह रहे हैं कि ये जीव का, इस कण का स्वरूप जो है, असली स्वरूप कृष्ण का दास बना रहना है। ये इसकी स्थिति है।
कृष्ण का दास। जब एक कृष्ण के दास दास, दासित्वता को भूल जाता है, दासता को भूल जाता है, तब जाके ये दुखों में उतरता है, उस आनंद को छोड़ करके, उस परमानंद को छोड़ करके। अपने स्वरूप को भूल जाता है कि मैं कौन हूँ और क्या मेरे कर्तव्य है। आप हम सबका भगवान Shri कृष्ण पिता है, वो गोविंद पिता है, वो नारायण पिता है, ओरिजिनल फादर है, आपका पिता है। बाकी तो ये शरीर के मिट्टी के पुतले के माता पिता बहन भाई जन्म जन्म होते हैं। जितने जन्म आपके हुए हर बार हुए हैं, चाहे कुत्ते बिल्लियों में जन्म हुए हो या भेड़ बकरियों में हुए हो या नर बानरों में, जहाँ भी देव किन्नरों में आपके माता पिता होते हैं। इस शरीर के माता पिता होते हैं। शरीर आत्मा के नहीं, आत्मा के पिता तो वासुदेव Shri कृष्ण है। तो उस असली पिता को भूल करके हम कैसे सुखी हो सकते हैं? नहीं, उनको प्रसन्न करके ही हम सुखी हो सकते हैं, उनकी ओर चल के ही हम सुखी हो सकते हैं, उनको पहचान के ही जीवन यापन करना चाहिए। ये अपना स्वरूप पहचानना है। जीवरो स्वरूप है नित्य कृष्ण दास। ये नहीं कलम दास थे आज नहीं रहेंगे, नहीं, नित्य सतत। ये भक्ति, भगवान की भक्ति की ओर पहला चरण है, कदम है, कदम बढ़ाना है कि भगवान को पहचान जाना और अपनी, अपने आप को पहचान जाना। यथा आकाश स्थितो नित्यम वायु सर्वत्र गो महान तथा सर्वाणी भूतानि मतस्थानि इत्युपधार। जैसे आकाश में वायु रहता है, आकाश यानी जहाँ पर भी आकाश है, स्पेस है, वहाँ पर वायु रहता है, वायु देवता, विंड। तो ये आकाश तो बहुत विस्तार में है, ये मेटेरियल वर्ल्ड का आकाश बहुत विस्तार में है, जिस आकाश में अनंत ब्रह्मांड है।
विजिबल फॉर्म्स हैं, सृष्टि है भगवान की, ये आकाश के अंदर। आकाश भी सृष्टि का ही पार्ट है, लेकिन आकाश सूक्ष्म तत्व है, आँखों से नहीं दिखता, लेकिन स्थूल तत्व इसके अंदर लटके हुए हैं। भगवान कहते हैं जैसे आकाश में वायु रहती है, अग्नि रहती है, जल रहता है, अर्थ पृथ्वी रहती है, आकाश में तो ये दूसरे चार तत्व विराजमान है। कहिए कि चौबीस तत्व आकाश में ही विराजमान है, लग तो ऐसा ही रहा है। भगवान कहते हैं जैसे आकाश में वायु रहती है, ऐसे ये तमाम अनंत ब्रह्मांड, वैकुंठ जगत, आध्यात्मिक जगत और भौतिक जगत, तमाम अनंत, ये मेरे अंदर है, ये मेरे अंदर विराजमान है, मेरे अंदर रेस्ट कर रहा है तमाम। यथा यथा आकाश स्थितो नित्यम वायु सर्वत्र गो।